नमस्कार, स्वागत है आपका Oman News Hindi में एक बार फिर से। भारतीय नागरिक उड्डयन महानिदेशालय ने एक अपडेट जारी किया है कि 30 जून 2021 तक भारत अपने नॉर्मल इंटरनेशनल फ़्लाइट्स को बंद रखेगा। जी हाँ, कोविड नाइन्टीन की जो संक्रमण है उसको बढ़ता हुआ देख करके डीजीसीए ने फैसला लिया है, लेकिन जिन देशों के साथ बबल एग्रीमेंट है उन देशों से फ़्लाइटें आती जाती रहेंगी। वंदे भारत मिशन के तहत फ़्लाइट फ़्लाइटें आएंगी जाएंगी, या फिर जो कार्गो फ़्लाइट्स हैं जो सामान की डिलीवरी करते हैं उन फ़्लाइटों पे इस फैसले का कोई असर नहीं पड़ेगा। ministry of health ओमान की तरफ से एक अपडेट आया है कि अगले सप्ताह यानी जून के पहले वीक में जो कोविड नाइन्टीन वैक्सीन का बहुत बड़ा टीकाकरण का कार्यक्रम ministry of health ने ऑर्गेनाइज़ किया है, जिसके लिए जो हॉस्पिटल्स हैं, बड़े-बड़े स्कूल्स हैं, जो स्टेडियम है उसको पूरी तरह से तैयार कर लिया गया है। बस इंतज़ार है कि टीकों की जो डोज़ है वो कब ओमान में पहुंचे और कब से ये बृहद टीकाकरण का कार्यक्रम स्टार्ट हो। तब तक जो भी आपका गाइडलाइंस है कोविड नाइन्टीन का सुप्रीम कमेटी और ministry of health के द्वारा वो पूरी तरह से पालन कीजिए। श्रम मंत्रालय के अनुसार एक जून 2021 से नए जो श्रमिकों के लिए कानून है वो ओमान में लागू कर दिया जाएगा, जिसके तहत जो Work permit बनवाने का जो फीस है वो बढ़ बढ़ जाएगा। लेकिन इस चीज़ से जो आर्थिक प्रोत्साहन राशि भी गवर्नमेंट ने अनाउंस की है उन कंपनियों के लिए, उन व्यवसाय मालिकों के लिए जिनके कंपनी में 25% यदि ओमानी वर्कर काम करते हैं तो उनको Work permit बनवाने का जो भी फीस है उसमें 50% उनको छूट दी जाएगी। जी हाँ, ये न कहीं ना कहीं एक ट्रैप में फंसा रही है श्रम मंत्रालय कंपनियों को, ताकि ओमानीकरण का भी बढ़ावा हो कि कंपनियों को Work permit बनवाने में अगर छूट चाहिए तो वो अपने यहाँ 25% जो मैन पावर हैं वो local ओमानियों को रखें, उसके बाद ही छूट मिलेगी। जो भी कंपनियाँ यदि 25% से कम ओमानी वर्कर को काम पे रखी हैं उनको ये छूट नहीं दी जाएगी। तो इंडिविजुअली तरीके पे जो गवर्नमेंट चाहती है कि local ओमानियों को हर कंपनी में जगह दी जाए, हर कंपनी में 25% जो ओमानी हैं वो काम करें, तभी जाकर के इस छूट का जो फ़ायदा है वो कंपनियां उठा सकती हैं। ओमान टीवी से बात करते हुए वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के प्रेसिडेंट ने बताया कि इस महामारी को हराने का एक ही और एकमात्र तरीका है कोविड वैक्सीन। जी हाँ, जिन भी व्यक्ति को लगता है कि ये वैक्सीन नुकसानदेह है वो इस भ्रांति में मत रहें, गलतफहमी मत पालें कि वैक्सीन लगवाने के बाद हमको कोई नुकसान होगा, क्योंकि ये वैक्सीन ही है कोविड नाइन्टीन को हराने के लिए। और इस दुनिया को यदि इस महामारी से बचाना है तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के अनुसार दुनिया में लगभग 70% लोगों को वैक्सीन देना पड़ेगा, तभी जाकर के इस महामारी से हमारा पीछा छूटेगा। ओमान समाचार एजेंसी के द्वारा एक अपडेट आ रही है कि 2021 में जो बिजली से संबंधित जो, जो भी लाइसेंस जिन कंपनियों को दिए जा रहे हैं उनमें इस साल 800 नौकरियों को जो सृजन करने का एक लक्ष्य रखा गया, यानी कि इस साल ये जो कंपनियां हैं 800 लोकल ओमानियों को काम देने का लक्ष्य इनको मिनिस्ट्री ऑफ लेबर के द्वारा दिया गया है। बांग्लादेश की एयरलाइंस विमान बांग्लादेश ने एक अपडेट जारी करते हुए बताया है कि शनिवार को सऊदी अरब के लिए जो नियमित फ्लाइटें हैं वो बांग्लादेश संचालित करना शुरू करेगा। कोविड महामारी को देखते हुए 17 मई से सऊदी ने अंतर्राष्ट्रीय बॉर्डर्स को ओपन कर दिया है, लेकिन यदि कोई व्यक्ति सऊदी जाते हैं तो उनको आरटीपीसीआर टेस्ट ले जाना ज़रूरी होगा और साथ में सात दिनों का जो होटल में क्वारंटीन अनिवार्य कर दिया गया है। सुल्तान हैथम बिन तारिक के निर्देश के अनुसार जितनी भी वैकेंसियां हैं वो चाहे सैन्य विभाग में हो या फिर प्राइवेट सेक्टर में है हो या फिर गवर्नमेंट सेक्टर में, जो ओमानी लोगों को जॉब पे रखने की जो प्रक्रिया है वो काफ़ी तेज़ कर दी गई है। और इसी के तहत ओमान समाचार एजेंसी ने बताया है कि ओमान नेवी ने अपने रिक्त पदों के वैकेंसी को निकाल दिया है। जी हाँ, एक जून 2021 से उस नौकरी को चाहने वाले लोग उस पर आवेदन कर सकते हैं। भारत से एक अपडेट आ रही है, नई दिल्ली से एयर इंडिया की फ़्लाइट जैसे ही टेक ऑफ हुई, आधे घंटे हवा में रहने के बाद इस फ्लाइट के कॉकपिट में एक मरा हुआ चमगादड़ पाया गया, जिसको देख करके जो पायलट ने वापस से जो प्लेन है दिल्ली पे उतारने का फैसला लिया। ट्रैफिक कंट्रोल से परमिशन के बाद जो पायलट है इस प्लेन को सक्सेसफुली और सेफली एयरपोर्ट पे लैंड कर दिया गया है। हालांकि ये जांच का विषय है कि आखिर कॉकपिट में जो पायलट जहां पे ऑपरेट करते हैं, जहां से बैठते हैं, वहां पे कैसे ये मरा हुआ चमगादड़ पहुंच गया। ministry of health ने सभी लोगों को टीकों के बारे में भ्रांतियां न फैलाने का आग्रह किया। जी हाँ, ये टीके पूरी तरह से सेफ़ हैं, तो जिन किसी भी व्यक्ति का नंबर आए टीका लगवाने के लिए आपके पास मौका है तो ज़रूर लगवाइए और एक दूसरे को भी बताइए कि ये टीका पूरी तरह से सेफ़ है। ओमान में कोविड वैक्सीन के लगाने की वजह से कोई भी ऐसा केस नहीं आया है जो कि टीका लगाने के बाद वो ज़्यादा बीमार हो गया हो या फिर उसकी मृत्यु हुई हो। हल्का फुल्का बुखार तक बस आता है, इसके आगे और कोई भी ऐसा साइड इफ़ेक्ट अभी तक सामने नहीं आया है। फ्रेंड्स, सुरक्षित रहिए, सेफ रहिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।